बॉलीवुड एक्ट्रेस kangana ranaut की पिछले साल कई फिल्में बॉक्स ऑफिस पर औंधे मुंह गिरी। वहीं एक्ट्रेस अब साल 2024 में अपनी बायोग्राफिकल ड्रामा emergency से बड़े पर्दे पर दस्तक देने की तैयारी कर रही है। इस फिल्म के रिलीज का फैंस काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। पहले ये फिल्म नवंबर 2023 में सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली थी, लेकिन उस दौरान उसकी रिलीज डेट टाल दी गई थी। हालांकि अब फाइनली एक्ट्रेस ने फिल्म के एक नए पोस्टर के साथ emergency की ऑफिशियल नई रिलीज डेट की अनाउंसमेंट कर दी है। emergency एक पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म है। इस फिल्म में kangana ranaut ने भारत की पूर्व दिवंगत प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की भूमिका निभाई है। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के बाद kangana ranaut ने फैंस को बड़ा तोहफा दिया। एक्ट्रेस ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर emergency से एक नया पोस्ट जारी कर फिल्म की रिलीज डेट का ऐलान किया। इसके साथ kangana ranaut ने लिखा है, भारत के सबसे काले समय के पीछे की कहानी को उजागर करें। अनाउंसिंग 14 जनवरी 2024 को emergency गवाह है कि इतिहास सबसे डरावने और उग्र प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के सिनेमाघरों में गरजने के साथ जीवंत हो गया है। 14 जून 2024 को सिनेमाघरों में emergency रिलीज होगी। बता दें कि kangana ने emergency का डायरेक्शन भी किया है और फिल्म को रितेश शाह ने लिखा है। इस फिल्म में महिमा चौधरी, श्रेयस तलपड़े, सतीश कौशिक और अनुपम खेर ने अहम रोल प्ले किया। गौरतलब है कि दिवंगत सतीश कौशिक का ये आखिरी फिल्म है। kangana ने अपनी इस फिल्म को अपने प्रोडक्शन हाउस मणिकर्णिका फिल्म्स बैनर तले जी स्टूडियो के साथ मिलकर बनाया है। बता दें कि kangana ranaut बीते दिन रामलला प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर अयोध्या में नजर आई थी। इस दौरान एक्ट्रेस ने राम मंदिर के सामने से अपनी कई तस्वीरें शेयर की थी। एक्ट्रेस साड़ी पहने ट्रेडिशनल लुक में बेहद खूबसूरत लग रही थी। वहीं kangana ने रामलला प्राण प्रतिष्ठा के बाद खुशी से झूमते हुए जय श्री राम के खूब नारे लगाए थे, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है।